ब्लड प्रेशर अगर किसी को है अगर किसी को ब्लड प्रेशर की प्रॉबलम है तो जादातर लोगों के मन में यही धार्णा आती है कि एक बार दवा शुरू हो गई तो हमेशा खानी पड़ेगी इसलिए लोग उसको टालते रहते हैं वो सोचते हैं कि जब तक काम चल रहा ह कोई बात नहीं है ब्लड प्रेशर ही तो बढ़ा तो जिस भी और पूरे शरीर में खुन दौड़ा होता है तो चाहे वो kidney में जा रहा है, चाहे वो heart में जा रहा है, चाहे लंग में जा रहा है, वहाँ सब जगे वो एक pressure से जा रहा है, तो एक tension की condition हमारे body में create हो जाती है, जिसकी वजह से आगे चलके धीरे-धीरे organs पे, जो हमारे शरीर के उन पर बुरा आसर पढ़ने लगता है, इस में परिशान मत हो ये, लेकिन blood pressure को control करना बहुत जरूरी क्योंकि आज आप control नहीं करेंगे, तो ज्यादा समय बाद आपको और भी ज्यादा दिक्कते होंगी, heart की problems होंगी, kidney की problems होंगी, brain की problem होंगी, उन problems को रोकने के लिए जो आने वाले समय में हो सकती है, uncontrolled blood pressure की वज़ जरूरी है, साथ में आपको अपना lifestyle चेंज करना होगा, आपको exercise करना बहुत जरूरी है, आपको समय से नियमित खाना खाना बहुत जरूरी है, तो ये चीजें अगर हम करें, तो हम blood pressure को अपने control में रख सकते हैं, और स्वस्त जीवन जी सकते हैं